प्रधान मंतरी नरजमोदी की अपील पर 22 मार्च को यानि की आज पूरे भारत में जन्ता कर्फ्यू लगा हुआ है यानि की पूरा भारत आज लॉट डाउन है दोस्तों इस वीडियो में आप से बात करेंगे कि जन्ता कर्फ्यू और आम कर्फ्यू में क्या अंतर होता है जन आम कर्फ्यू और जन्ता कर्फ्यू में क्या अंतर होता है और इसमें पूलिस यानिवी फोर्स की ही साहिता निया जा सकती है ताकि जन्ता कहीं पर एक अत्रित ना हो सके जहाँ पर पुलिस की कमी होती है महाँ पर सेना का भी सहरा इसमें लिया जाता है लेकिन जनता कर्फ्यू इससे बिलकुल अलग होता है जनता कर्फ्यू क्या होता है जनता कर्फ्यू जनता के लिए जनता के द्वारा और जनता पर लगाया जाता है यानि कुरोना नाम की जो महामारी फैल रही है उसका जो एक चेन केजी से बन रहा है उसको रोका जा सके याद रहिएगा कि भारत में अभी ये बीमारी स्टेज 2 में है स्टेज 3 बहुत ही खतरनाक है यह बीमारी स्टेज 3 में ना पहुचे इसके लिए ये जो वे कर्फ्यू नरेंद मोदी ने गुरुवार को रात आट बजे देश की जनता से अपिल की थी जिसमें कहा गया था कि अपनी बैद्गत सुरक्षा और इस तथा कथिर महामारी को रोकने और उसके चेन को तोड़ने के लिए 22 मार्ट को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक जनता खुद ही अप कि बहुत अधिक मामले अभी तक देखने को नहीं मिले हैं स्टेस 3 बहुत ही खतरनाक है और स्टेस 3 के बाद इस्तिति इटली और चाइना जैसी हो सकती है तो इस बीमारी से लड़ने के लिए ये कहा गया है कि जनता आज के दिन पूरा सहयोग दे यानि कि अभी ये बीमार अपने पाउं जबकि पूरे तोर से भारत में नहीं पसार पाई है तो इसे यहीं पर रोका जा सकी इस बीमारी को और अधिक फैलने से रूपने के लिए जनता से सहयोग के लिए कहा गया है याद रिखेगा कि कोरोना वायरस हवा में कुछ घंटे और जमीन पर लगभग 14 गंटे दगर आता है यानि कि अगर कोई व्यक्ति जो कोरोना से पीडित है वो चीटा है और उसके संपर्क में कोई दूसरा व्यक्ति 14 गंटे तक नहीं आता है तो उसके संक्रमित होने की संभावना बेहद कम रहती है इसलिए यह कर्फिय लगा गया है कि 14 गंटे तक लोग पारे में बात खही है उन लोगों के प्रति जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत सरे डॉक्टर और स्वास्त कर्मी हैं और पुलिस कर्मियों के साथ अन्य विभाग भी हैं जो आपकी सेवा के लिए अपने जान की परवान नहीं कर रहे हैं हाला कि कुरोना का खत्रा उनको भी उतना ही बना हुआ है फिर भी सांती व्योस्ता बनाये रखने और आपके स्वास्त के लिए वो अपने जान की बाजी लगा कर काम कर रहे हैं तो उनका आभार ब्यक्त करने के लिए प्रतानमंद्रीन ने कहा है कि प्रत्यक ब्यक्ति अपने घर के दर्वाजे पर खिड़कियों पर या कहीं पर भी ताली बजाकर उनका आभार ब्यक्ति कर सकें और साथ इसाथ अगर संभो हो तो कोई साउंड यानि किसे थाली बगारा भी आप बजा सकते हैं दोस्तों इसके पीछे एक चिकत्तात्वा क्याने की बैग्यानिक तत्वी है अगर हम आपकी यो आरवेद को माने तो थाली बजाने से सरी की जो इमूर्टी होती है वो बढ़त किताबों में मिलते हैं। जन्ता करवियों कि दिन medical store शर्वी सामानों के दुकाने और जितनी भी स्वास उविदाएं हैं उस emergency की जितनी भी दुकाने हैं वो आपको खुनी मिलेंगी लेकिन जादा तर दुकाने आपको बंद मिलेंगी आवागमन के जादा तर साधन बंद रहेंगे बहुत साज जगों पर लोकल ट्रेन भी रोग दी गई है बस आटो आज भी आपको बेहत कम मिलेंगे केवल इमर्जनसी में ही यह जो सिवाई हैं यह आपको उपलब्द हो पाएंगी दिल्ली मुंबई लखनो हैदराबाद आज सहरों में मेट्रो को भी बंद कर दिया गया है तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक अपील करता हूँ और बिनम निवेदन करता हूँ कि सरकार के इस आवहान पर जनता कर्फिव का आप लोग पून रूप से पालन करें ताकि हम इस महामारी से बच कर निकल सकें साथ हम अप अपने परिवार की और सबसे उपर अपनी सुरक्षा को भी बनाया रख सकें और इस चेन को प्रेक करने में अपना महती योगदान दे सकें याद रिखेगा कि आप तभी इस देश के अपने परिवार के या स्वाधिकास में सहायता दे पाएंगे जब आप स्वस्त जीवन अन्मोल है और ये आपका है और आप तो आपका परिवार है, आपका समाज है और डिस के लिए आपका योगदान भी है सबसे पहले आपका स्वास्त है जिसके लिए जंदा कर्फ्यू लगाया है और इसमें मैं आपसे सयोग की अपील करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जैहें